nagpur शहर से करीब 20 किलोमीटर दूर मोहगांव झिलपी तालाब में एक पिता और बेटे की तैरते दौरान डूबने से मौत की घटना सामने आई। मृतकों में 35 वर्षीय पिता अब्दुल आसिफ शेख और 12 वर्षीय बेटे शाहिब अब्दुल आसिफ, इन दोनों का समावेश है। हिंगना पुलिस ने स्थानीय लोगों की मदद से दोनों शवों को पानी से बाहर निकालने में कामयाबी हासिल की। मिली जानकारी के अनुसार nagpur शहर के यशोधरा नगर पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले टीपू सुल्तान चौक निवासी अब्दुल आसिफ शेख ये सोमवार की सुबह पूरे परिवार को लेकर हिंगना पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले मोहगांव झिलपी यहाँ जन्मदिन मनाने के लिए गए थे। पति, पत्नी और दो बच्चे जन्मदिन मनाने के लिए तालाब के पास गए थे। मृतक पिता अब्दुल आसिफ शेख इनके एक बेटे का सोमवार को जन्मदिन था। जन्मदिन मनाने के बाद पिता पुत्र मोहगांव तालाब में तैरने के उद्देश्य से उतरे, जिस दौरान उनका पैर कहीं फंस गया और वे पानी में डूबने लगे। ये दृश्य देख मृतक अब्दुल की पत्नी भी पानी में उन्हें बचाने के लिए कूद गई। झील पर मौजूद कुछ लोगों ने भी यह दृश्य देखा, जिस दौरान ग्रामीणों को उसकी पत्नी को बचाने में कामयाबी हासिल हुई, लेकिन पिता पुत्र की पानी में डूबने के कारण मौत हो गई। इस घटना की जानकारी मिलते ही हिंगना पुलिस मौके पर पहुंची और दोनों शवों को आगे की जांच के लिए ग्रामीण अस्पताल भेज दिया गया। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवार, BCN news, nagpur.